Hello to all dear students and welcome again. आगे पृष्ठ रज्जु हम शुरू करते हैं, नोटोकॉर्ड हम शुरू करते हैं। इससे पहले हमने मेटामेरिक सेगमेंटेशन देखा था। हम फाइव किंगडम से पांचवा Kingdom-Animalia पढ़ रहे हैं। तो आगे हम नोटोकॉर्ड की बात करते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, नोटोकॉर्ड जो है वो रोड लाइक या शलाका रूपी एक स्ट्रक्चर है जो कॉर्डेट करेक्टर है, कॉर्डेटा के सदस्यों में मिलेगा और ये मध्य त्वचा या मेसोडर्म से उत्पन्न होती है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको याद रखनी है कि इसकी उत्पत्ति जो होती है वो मेसोडर्म से होती है। ये प्रश्न अभी असिस्टेंट प्रोफेसर 2021 के जूलॉजी के एग्जामिनेशन में पूछा गया था, तो बिल्कुल आपको याद रखना है। भ्रूणीय परिवर्धन विकास के समय पृष्ठ सतह में ये बनती है, यानी डोर्सल सरफेस पर ये बनेगी। ऐसे प्राणी जिनमें ये पाई जाती है उन्हें हम कॉर्डेट या रज्जु की प्राणी बोलेंगे, और ऐसे प्राणी जिनमें ये नहीं मिलते उन्हें अरज्जु की या नॉन कॉर्डेट हम कह देंगे। आगे हम प्राणियों का वर्गीकरण देखते हैं। प्राणियों का विस्तृत वर्गीकरण उनके मौलिक लक्षणों के आधार पर किया गया है। तो हम एक एक संघ लेकर उनके मौलिक लक्षणों की बात करते जाएंगे। सबसे पहला संघ है हमारे पास पोरीफेरा। तो नाम से पता चल रहा है पोरीफेरा मतलब पोर बियरिंग एनिमल्स। इन एनिमल्स के अंदर पोर पाए जाते हैं, इसी के आधार पर इन्हें पोरीफेरा कहा जाएगा। इस संघ के प्राणियों को सामान्यतः स्पंज कहते हैं। इनका सामान्य नाम स्पंज हो जाएगा, बिल्कुल आपको याद रखना है। सामान्यतः ये समुद्री जल में या लवणीय जल में पाए जाते हैं और एसिमेट्रिकल होते हैं। ये सब आद्य बहुकोशिक प्राणी हैं, यानी प्रिमिटिव मल्टीसेलुलर एनिमल्स हैं। इनका शारीरिक संगठन कोशिकीय स्तर का होता है, जो अपन पहले भी पढ़ चुके हैं। इनमें जल परिवहन पाया जाता है और नाल तंत्र पाया जाता है, कैनाल सिस्टम यहाँ पर मिलता है। ये स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स आप याद रखते जाएंगे। जल सूक्ष्म रंध्रों के द्वारा, जिन्हें ऑस्टिया कहते हैं, शरीर में प्रवेश करता है और केंद्रीय गुहा, स्पंज गुहा या स्पंजोसील तक पहुंचता है और एक बड़े रंध्र जो कि शीर्ष भाग पर पाया जाता है, ऑस्कुलम के द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है। इसी जल के साथ श्वसन के लिए ऑक्सीजन आती है, भोजन करने के लिए फूड आता है और अपशिष्ट पदार्थों को भी इसी जल के साथ बाहर निकाल दिया जाता है। तो बिल्कुल आपको याद रखना है ओस्टिया क्या है और ऑस्कुलम क्या है। आगे हम डायग्राम में भी देखेंगे। अभी डायग्रामेटिक में आपको बता देता हूँ। ये जो आपको दिख रहे हैं ये सारे ऑस्टिया हैं जिनसे स्पंजों में जल प्रवेश करता है, और ऊपर की तरफ जो आपको छेद नज़र आ रहा है शीर्ष भाग पर, उसे हम ऑस्कुलम कहेंगे और यहाँ से जल बाहर निकल जाएगा।
पोरीफेरा के सदस्यों का स्पेशल कैरेक्टर है कि यहाँ पर कोइनोसाइट कॉलर कोशिकाएं पाई जाती है जो कि स्पंज गुहा तथा नाल तंत्र को आश्रित करती है। तो कोइनोसाइट और कॉलर कोशिकाएं आप याद रखेंगे, स्पंज गुहा और नाल तंत्र को ये आश्रित करेगी। कोशिकाओं में पाचन जो होता है वो अंतराकोशिक होता है, इंट्रासेलुलर पाचन यहाँ पर देखने को मिलेगा, आप लोगों को याद रखना है, इंट्रासेलुलर डाइजेशन यहाँ पर पाया जाएगा। स्केलेटन भी यहाँ पर पाया जाता है जो शरीर को आधार प्रदान करता है, और ये स्पिक्यूल कंटिकाओं और स्पंजिन फाइबर से मिलकर बना होता है, कंटिकाओं और फाइबर से मिलकर बना होता है। स्पंज प्राणी में नर और मादा पृथक नहीं होते हैं, यानी ये उभय लिंगाश्रयी होते हैं, फिर से आपको याद रखना है। और उभय लिंगाश्रयी को हम हर्माफ्रोडाइट के नाम से भी जानते हैं। ये टर्म भी आप याद रखेंगे, हर्माफ्रोडाइट। तो इन्हें हम हर्माफ्रोडाइट के नाम से भी जानेंगे क्योंकि नर व मादा एक ही ऑर्गेनिज्म में मिलेंगे, अंडे व शुक्राणु दोनों एक के द्वारा उत्पन्न किए जाएंगे, एक ही जीव के द्वारा। अलैंगिक जनन इनमें फ्रेगमेंटेशन या विखंडन के द्वारा होता है और लैंगिक जनन युग्मकों के द्वारा पाया जाएगा। निषेचन इंटरनल या आंतरिक होता है और परिवर्धन अप्रत्यक्ष होता है, यानी यहाँ पर लार्वा अवस्था पाई जाती है जो कि वयस्क से भिन्नता दिखाती है। उदाहरण है आपका साइकन, जिसे हम साइपा भी बोलते हैं, साइफा आप याद रखेंगे। स्पॉन्जिला स्वच्छ जलीय स्पंज बोलते हैं और यूस्पंजिया को बाथ स्पंज बोलते हैं। बिल्कुल आप लोगों को ये उदाहरण भी अच्छे से याद करने हैं, यहीं से प्रश्न पूछे जाते हैं। आगे हम सिलेंट्रेटा की बात करते हैं। सिलेंट्रेटा भी जलीय, समुद्री, स्थिर और मुक्त रूप से तैरने वाले अरीय सममिति प्राणी हैं। रेडियल सिमेट्री इनमें पाई जाती है, पहले भी हम बात कर चुके हैं। इन्हें निडेरिया के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इनमें दंश कोशिकाएं पाई जाती है, जिन्हें निडोब्लास्ट और निमेटोब्लास्ट के नाम से भी जाना जाता है। दंश कोशिकाएं याद रखेंगे, निडोब्लास्ट और निमेटोब्लास्ट। ये कोशिकाएं स्पर्शकों तथा शरीर में अन्य स्थानों पर पाई जाती है, मुख्य रूप से टेंटाकल्स पर यह पाई जाएगी, स्पर्शकों पर पाई जाएगी। ये दंश कोशिकाएं या निडोब्लास्ट कोशिकाएं स्थिरक अंग की तरह, यानी प्राणी को स्थिर रखने में, प्रोटेक्शन रक्षा करने में और शिकार पकड़ने में सहायता करती है, याद रखना आपको। निडेरिया में उत्तक स्तर का संगठन मिलता है, पहले भी हम पढ़ चुके हैं कि सिलेंट्रेटा में सबसे पहला उत्तक बनेगा। ये द्विकोरकी होते हैं, द्विकोरकी डिप्लोब्लास्टिक होते हैं। इन प्राणियों में केंद्रीय जठर संवहनी गैस्ट्रोवेस्कुलर गुहा पाई जाती है। तो वहाँ पर हमने स्पंजोसील देखी, यहाँ पर गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी आ जाएगी जो अधोमुख हाइपोस्टोम पर स्थित मुख द्वारा बाल खोलती है। इनका जो अधोमुख होता है जिसे हम हाइपोस्टोम बोलेंगे, वहाँ पर मुख पाया जाता है, उससे ये गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी या केंद्रीय जठर संवहनी गुहा बाहर की तरफ खुलेगी। इनमें अंतःकोशिकीय एवं अंतराकोशिक दोनों प्रकार का होता है। पाचन के लिए यहाँ पर बोला गया है, आप कंफ्यूज नहीं होंगे। सिलेंट्रेटा में जो पाचन होता है, डायरेक्ट आपको इस तरह याद करना है, एक्स्ट्रा सेलुलर और इंट्रा सेलुलर दोनों ही प्रकार का पाचन सिलेंट्रेटा के सदस्यों में पाया जाता है। दोनों आपको याद रखना है, एक्स्ट्रा सेलुलर और इंट्रासेलुलर पाचन सिलेंट्रेटा के सदस्यों में पाया जाता है। इनके कुछ सदस्य जैसे कोरल, जिन्हें हम प्रवाल भी बोलते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट से बने हुए होते हैं, यानी उनका कंकाल सी एस यू थ्री से बना हुआ होता है। इनके शरीर दो आकारों, पॉलिप और मेडुसा से बनता है, यानी पॉलिप और मेडुसा दो शरीर आकार यहाँ पर मिलते हैं। पॉलिप अवस्था जो होती है वो स्थिर और बेलनाकार होती है, और जैसे कि हाइड्रा में दिखाई देगी, और मेडुसा जो होती है वो छतरी जैसी होती है, मुक्त प्लावी होती है, स्वतंत्र रूप से तैरने वाली होती है। ओरेलिया या जेलीफिश में मेडुसा पाया जाता है। तो पॉलिप अवस्था के लिए आप हाइड्रा का एग्जाम्पल ले सकते हैं और मेडुसा के लिए ओरेलिया या जेलीफिश का ले सकते हैं। और ऐसे निडेरियन भी मिलते हैं जिनमें पीढ़ी एकांतरण या मेटाजेनेसिस मिलेगा, यानी दोनों ही अवस्थाएँ एक दूसरे के क्रम में पाई जाएगी, एकांतरित क्रम में मिलेगी, जैसा कि ओबेलिया के केस में होता है। ओबेलिया आप याद रखेंगे, दोनों ही पॉलिप भी मिलेगा और मेडुसा भी मिलेगी। पॉलिप अलैंगिक जनन के द्वारा मेडुसा उत्पन्न करेंगे, यानी पॉलिप से मेडुसा अलैंगिक जनन के द्वारा उत्पन्न होगी और मेडुसा लैंगिक जनन के द्वारा पॉलिप उत्पन्न करते हैं। तो कंफ्यूज नहीं होंगे, यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है अलैंगिक जनन से कौन सा रूप उत्पन्न हो रहा है और लैंगिक जनन से कौन सा रूप उत्पन्न हो रहा है। एग्जाम्पल ऑफ फाइजेलिया, जिसे पुर्तगाली युद्ध मानव या पुर्तगीज मैन ऑफ वॉर की संज्ञा दी जाती है। एडम्सिया जिसे समुद्री एनिमोन कहा जाता है। पेनेट्रुला, यहाँ पर समुद्री पिच्छ लिखा हुआ, आप समुद्री पेन के नाम से पेनेट्रुला को याद रखेंगे। गोरगोनिया को समुद्री फैन या समुद्री पंखा कहा जाता है और समुद्री व्यंजन के नाम से भी जाना जाता है। तक्ष और मैंडरिना को ब्रेन कोरल के नाम से जाना जाता है। तो ये सारे एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को अच्छे से याद करना है। आगे हम टीनोफोरा की बात करते हैं, जो संघ है नेक्स्ट टीनोफोर। टीनोफोर कंकतधर के नाम से भी जाने जाते हैं। इन्हें सामान्यतः समुद्री अखरोट या सी वॉलनट के नाम से जानते हैं या कंकाल जेली या कॉम्ब जेलीज के नाम से जाना जाता है। ये सभी समुद्रवासी, अरीय सम्मित और द्विकोर की जीव है, तो याद रखेंगे। सभी समुद्र में पाए जाने वाले हैं, रेडियल सिमेट्री वाले हैं और डिप्लोब्लास्टिक होते हैं और इनमें भी उत्तक श्रेणी का ही संगठन मिलता है, यानी अंग यहाँ पर नहीं बनते हैं। शरीर में आठ बाह्य पक्ष्माभी कंकत पट्टिकाएं पाई जाती है, तो ये संख्या आपको याद रखनी है। आठ की संख्या में एक्सटर्नल सिलिएटेड कंकत पट्टिकाएं यहाँ पर मिलती है, जो चलने में सहायता करती है, लोकोमोटरी ऑर्गन के रूप में काम करती है। पाचन एक्स्ट्रा सेलुलर और इंट्रासेलुलर मिलता है। यहाँ पर जैव संदीप्ति या बायोल्यूमिनेसेंस पाया जाता है, यानी प्राणी के द्वारा प्रकाश का उत्सर्जन करना जैव संदीप्ति या बायोल्यूमिनेसेंस कहलाता है। आप लोगों को यह भी याद रखना है, बायोल्यूमिनेसेंस।
या जैव संदीप्ति, किसी प्राणी के द्वारा प्रकाश का उत्सर्जन जैव संदीप्ति कहा जाएगा। टीनोफोर की मुख्य विशेषता है जैव संदीप्ति दिखाना। नर व मादा अलग अलग नहीं होते हैं, जनन केवल लैंगिक होता है, निषेचन बाह्य होता है तथा अप्रत्यक्ष परिवर्धन होता है, जिसमें लार्वा अवस्था नहीं होती है। बिल्कुल याद रखेंगे एग्जाम्पल प्लूरोब्रेंकिया और टिनोप्लाना, टीनोफोर के एग्जाम्पल है आपके। तो डायग्राम में आपको आठ कंकत पट्टियाँ दिख रही है, आप गिन सकते हैं। टिनोप्लाना का जो डायग्राम है प्लूरोब्रेंकिया, उसमें आपको आठ कॉम जलीस नजर आ रही है। आगे संघ प्लेटिहेल्मिन्थीज की हम बात करते हैं। संघ के प्राणी पृष्ठाधर रूप से चपटे होते हैं, डोर्सोवेंट्रली ये फ्लैट पाए जाते हैं, इसलिए इन्हें फ्लैट वॉर्म या चपटे कृमि हम बोलेंगे। इस समूह के अधिकांश प्राणी मनुष्य और अन्य प्राणियों में अंतः परजीवी के रूप में, एंडोपैरासाइट के रूप में पाए जाएंगे। चपटे कृमि द्विपाद समिति दिखाएंगे, बायलेटरल सिमेट्रिकल, त्रिकोरकी यानी अब मेसोडर्म भी यहाँ पर बन जाएगा, और अप्रगुही यानी एसिलोमेट प्राणी होते हैं। इनमें अंग स्तर का शरीर संगठन मिलता है। सबसे पहले अंग स्तर का शरीर संगठन प्लेटिहेल्मिन्थीज के सदस्यों में ही मिलेगा। परजीवी प्राणी में अंकुश व चूषक पाए जाते हैं, बिल्कुल आप लोगों को याद रखना है, परजीवी है तो अंकुश भी मिलेंगे और चूषक भी मिलेंगे। कुछ चपटेकृमि खाद्य पदार्थ को परपोषी से सीधे अपने शरीर की सतह से अवशोषित करते हैं। इनमें ज्वाला कोशिकाएं पाई जाती है और ज्वाला कोशिकाओं का काम आपको याद रखना है, ये परासरण नियंत्रण और उत्सर्जन में सहायता करती है। फ्लेम सेल्स प्लेटिहेल्मिन्थीज के सदस्यों का गुण है। नर मादा अलग नहीं होते हैं। निषेचन आंतरिक प्रकार का होता है और परिवर्धन में बहुत सी लार्वा अवस्थाएं पाई जाती है। प्लेनेरिया में पुनरुद्भवन की असीम क्षमता है। आप छोटी क्लासों से पढ़ते आ रहे हैं कि जब एक प्लेनेरिया को हम कितने भागों में तोड़ दें तो हर एक भाग जो है वो नया प्लेनेरिया बना लेता है, तो उसमें पुनरुद्भवन की असीम क्षमता होती है। और चपटे कृमि का एग्जाम्पल है टीनिया सोलियम, जिसे हम फीताकृमि कहेंगे, और फेसियोला हेपेटिका जिसे हम पर्णकृमि कहते हैं। लिवर फ्लूक यकृत कृमि भी इसे हम बोलते हैं। तो डायग्राम में आपको दोनों चीज़ें दिखा रखी है, फीताकृमि और पर्णकृमि। आगे हमारे पास एस्केल्मिन्थीज आ जाएगा, जिसे हम गोलकृमि बोलेंगे। एस्केल्मिन्थीज प्राणी अनुप्रस्थ काट में गोलाकार होते हैं, इसलिए हमें गोलकृमि कहा जाता है। निमेटोहेल्मिन्थीज भी इसे बोला जाता है। ये मुक्तजीवी, जलीय और स्थलीय तथा पौधे एवं प्राणियों में परजीवी पाए जाते हैं। ये द्विपाद समिति होते हैं, त्रिकोर के होते हैं और कूट प्रगुही होते हैं, यानी सूडोसिलोमेट होते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है प्रश्न, सूडोसिलोमेट कौन होता है? एस्केल्मिन्थीज। एसिलोमेट कौन है? तो प्लेटिहेल्मिन्थीज। और सबसे पहले ट्रूसिलोम कहाँ पर आती है? तो एनिलिडा के पास। इनका शरीर संगठन अंग तंत्र स्तर का, अब यहाँ पर अंग तंत्र चालू हो जाएगा, अंग तंत्र स्तर का संगठन यहाँ पर दिखाई देगा। आहारनाल पूर्ण होती है, जिसमें सुपरिवर्धित पेशीय ग्रसनी पाई जाती है। ये इसकी बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है, पेशीय ग्रसनी का मिलना। उत्सर्जन नाल शरीर में अपशिष्ट पदार्थों को उत्सर्जन रंध्र के द्वारा बाहर निकालती है। नर तथा मादा अलग अलग होते हैं, यानी ये एक लिंगाश्रयी है। प्राय मादा नर से बड़ी होती है, जो मादा होती है वो नर से बड़ी होती है, ये इनकी पहचान का एक लक्षण है। निषेचन आंतरिक होता है तथा परिवर्धन प्रत्यक्ष होता है या अप्रत्यक्ष भी मिलता है। शिशु वयस्क के समान दिखते हैं तो उसे हम परिवर्धन प्रत्यक्ष बोलेंगे, और शिशु लार्वा के रूप में मिलेंगे जो कि वयस्क से वयस्क से भिन्नता दिखाते हैं, उन्हें हम अप्रत्यक्ष परिवर्धन में शामिल करेंगे। उदाहरण आपका एस्करिस जिसे हम गोल कृमि कहते हैं, वुचेरेरिया बैंक्रॉफ्टाई जिसे हम फाइलेरिया कृमि बोलते हैं जिससे एलिफेंटियासिस रोग होता है, और एनसाइलोस्टोमा जिसे अंकुश कृमि के नाम से भी जाना जाता है। तो बिल्कुल आप लोगों को ये सारे एग्जाम्पल याद रखने हैं। एनेलिडा जो किंगडम है वो अपन नेक्स्ट पार्ट में पढ़ेंगे। अब आप लोग एस्केलमिन्थीस तक कंप्लीट कर लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।